नमस्कार साथियों आपका साथी दिनेश मौरा लोगसभा चुनाव को देखते हुए राजस्थान के अंदर राजस्थान के मुक्यमंतरी भजनलाल सर्वा ने पेट्रोल और डीजल को लेकर एक बड़ा ऐलान कर दिया है अब देखिए लगाता लंबे समय से पेट्रोल और ड देश के परदान मंतरी नरंदर मोदी यहां पर आते थे और भासन देते थे उस समय सीधे तोर पर कहते थे कि जैसे ही राजस्थान के अंदर बीजेपी की सरकार बनेगी तो पेट्रोल और डीजल की कीमतों को कम कर दिया जाएगा और जब दो तीन महीने बीद गए तो उसक राजस्थान के अंदर पेट्रोल और डीजल पर दो परसेंट वेट है वो कम कर दिया गया है क्या कुछ का है राजस्थान के मुक्यमंतरी ने और भी कई पैसले की गए लेकिन पेट्रोल और डीजल एक आप देखिए लगाता लाकों करोड़ों लोग है जो की लगाता राजस्थान की जनता को दी गई है पेट्रोल की अगर बात की जाए तो एक रुपे चालीस पैसे से लेकर पाच रुपे तीस पैसे तक सस्ता होगा अलग-अलग जिलों के अंदर अलग-अलग रेट है तो दो परसेंट वेट के साब से सस्ता होगा और डीजल की बात की जा सरकार में भी कर रहे थे और उसके बाद में हाली के दिनों में आप देखिए 5-7 दिन पहले ही पेट्रोल और डीजल के पंप है वो बंद कर दिये गए थे इसी लिए क्योंकि वेट कम नहीं कर रहे थे लेकिन उसके बाद में सरकार ने तीन दिन की महलत दी थी अब मैं आपको समझाता हूं कि किस तरीके से जो वेट का कैलकूलेशन होता है अब यहां पर आप देखिए 110 रुपे 20 मैसे रेट है तो जब अपने यहां के पेट्रोल पर मालिक से बात की कि अगर जिए 2% वेट है वो कम हो जाता है तो मारमेर के लोगों को कितनी रात मिलेगी तो उनका सी पर यह करना है दो रुपे कम हो जाएगा दो रुपे 20 मैसे कम हो जाएगा यानि 108 रुपे हो जाएगा राजस्तान के अलग-अलग जिलों के अंदर आप देखिए गंगानगर के अंदर 113 रुपे रेट है और जैपूर के अंदर 108 रुपे रेट है तो उस तरीके से हर जग बनेगी पेट्रोल और डीजल की गारंटी है वो राजस्तान के मुक्यमंतिर भजललाल ने पूरी कर दी है